आप कोईश्टन पर आजाओ एक्सरसाइज 13.1 कोईश्टन नमबर फ़र्ष्ट ध्यान दीजिए कि दो घनों जिनमें से परते का आयतन मिन्स बैलूम 64 सेंटिमेटर क्यूब है के संलगन फलकों को मिला कर एक ठोस बनाया गया है इससे प्राप्त घनाब का प्रिष्टिये छेत्रफल ग्याद कीजिए देखो बेटा वजह क्या है इसमें समझ रहे हो कि दिखाँ हूँ इसे आप ध्यान से देखो दिख रहा है आप कलपना कर उस्चों अगर एक डिबबा और होता है इसके भगल मैं से जोडबा देता तो क्या होता लंब यह बढ़ जाती हो कि बढ़ जाता ना अ cutting अगर एक डिबह आर होता एसे उसको में बगल मैं से आखे रहा है दो घनाब हैं जिनको जोड़ा गया बाबू ठीक है दो क्या है गनाब है तंजो इन्हें गनाब नहीं स्वरी दो घन है जिने आपस में जोड़ा गया है कि समझो मगर प्यार फे ये ये एक हैवी सिंगल ओके अब जरा एक बार कल्पना करो अगर इसमें एक और जोड़ दें तब क्या हो जाएगा इसका फिकर कैसे दिखेगा बताओ कैसे दिखेगा भाई रोहित परजापती पुरसोत्तम लालू पंजाबी मस्त है ना सब बोलो एक बार यास है ना मस्त सुनो इनमें अगर हम एक ठी और जोड़ दें बापु जरा ध्यान दो भाई किदर से जोड़ो गयार मुझे तो कुछ बुझा नहीं राइस में किदर से जोड़ें इधर से जोड़ेंगे न कुल मिला कि आप ऐसे समझ लो मैं कभी जोड़ा हूं नहीं अजीब टाइप का बन जा कि आप ऐसे जोड़ेंगे लंबा हो जाएगा समझ लीजिए तो आप समझो जैसे कोई दो गुटका में आपको डिभा दिखाई देता हूं मेरे पास वैसे तो बहुत सारे हैं लेकिन टाइम थोड़ा फल लगेगा उन्हें लाना पड़ेगा खीच खांच के गई से निकाल कुल आपका कमेंट आ रहा है ठीक है चलो बुक खोलो पेज नंबर पेज नंबर 279 जो किताब के लिए परसान है लिखो बेटा दिया है दिया है गिबन गहनों का आयतन इक्वल शिक्टीफोर सेंटीमीटर क्यूब यह बैलूम है तो हमेशा क्यूब में होता है ठीक है ओके दन चलो देखो समझो क्योंकि दोनों घहनों को जोड़ा गया है इसलिए जो परडाम पराप्त हुआ वो एक घहना बना है मतलब क्यूब आइड बना है इसलिए घहन का जो आयतन होगा वो क्या करेंगे अब हम यहाँ पर रियल फार्मूले में आएंगे लिखो घहन का आयतन अभी हमें भूजा नहीं मालूम निकालेंगे यहां से यह भूजा का क्यूब होता है यह स्टूत्र होता आप सबको पता है होता ना बाबू यह फर्मूला होता ना रजा हां तो क्या कुछ छुप रहा है पीछे नहीं न ठीक है अब यह दिया आपका 64 क्या दिया भाईया 64 दिया है तो आप इसे 64 रख करके भूजा का क्यूब कर लो भाईया कि इतर इसका सममन निकल जाये गा बराबर भूजा तो भूजा आपके आजाएगी चार संटीब्र वह बोलो यह बात समझ में आई सबको इतना आगेवा पांनी यहसे पांसे समझेह उति ह्योब अगर आ गया ओके आप क्या करेंगे सिंपल सी बात है आप ऐसे समझ लो अगर हम आपको आगे का फेस दिखाए सिर्फ कुश्चन नहीं दिखरा होगा तो मैं इसको हटा देता हूं पहले स्क्रीन से फिर मैं आपको दिखाता हूं में पॉइंट ध्यान दो प्यार से देखो देखो बेटा अगर हम बात करें सीधा सीधा जो हमें दिखेगा आगे से वो इतना दिखेगा न अगर यह फोर फोर आ गया कह रहा था कि दो गहन आपस में जोड़ा गया है तो भाईया इंथी अगर इसके बगल में और लाके जोड़ देंगी राजा तो क्या होगा ऐसे है यह इनि दो प्रॉटल कें होस्कि भॉस्हों अपनि इसकी लम्बाई आज गी नही कि प्रॉसपा ट lasted कि आ यह जो क्या कह सकते हैं उचाही कितंपी होगी by जोड़ा गया तो लंबाई बढ़ी मुझाही थोड़ी बढ़े Cost है समझ गए अब अगर भुजाएं मिल गई तो क्या करेंगे बहिए करेंगे क्या जो करना वहीं करेंगे चलो कर लो फिर रोंका किफने लगा दो सुत्रब प्रिष्टिये छेत्रफल बराबर कि अर्फेस एरिया इक्वल वीडियो को पीछे करके लिख लीजिए विना फार्मूले के कुछ नहीं होने वाला है लिखिए सर्फेस एरिया इक्वल जो सूत्र में इंट्रोड़क्शन पार्ट में पढ़ाया था वही लिखना है लिखो प्रिष्टिये छेत्रफल चाय से लिख लो घनाब का नए बने घनाब का प्रिष्टिये छेत्रफल इक्वल टू इंटु यल बी प्लस बी एच प्लस हल समझ में आ रहे है न थोड़ा क्लियर लिख लो यल बी प्लस बी एच प्लस हल कि एक फाल मैं एक फार हाइट ओके कहारे मान रगदो बाबू यल कमान आठ आए ब कमान चार आया है कि यहां भी कमान चार है यह नहीं चार प्लशोला फलश वात तीस जोडोगे 64 प्लस फोला अफ़ी आएगा दो गुड़ा अफ़ी बराबर 160 सेंटीमीटर का स्कॉयर ध्यान रहे छेत्रफल निकाल देओ तो स्कॉयर में आएगा लिख लो फटते जल्दी करो आगे बढ़ते हैं नहीं समझ में आगा कमेंट करना बिल्कुल टेंशन मत लेना किसी को कोई डाउट नहीं न और एक्सरसाइज 13.1 का कोश्चन नंबर सिखेंड 13.1 का कोश्चन नंबर सिखेंड ध्यान से पढ़िए कहरो है कि यदि कोई बरतन एक कोई बरतन है जो भोख्ले अर्थ गोले याазд कोईर के आकार का है जिसके उपर एक खोख्ला बहलान अध्यार उपित है मिस उसके उपर एक सिलेंडर भी रख आ गया है 12.1 पर गौले का ब्यास 14 सेंटिमिटर है और इस बरतन यानि पात्र की कुल जो टोटल उचाई है वो 13 सेंटीमेटर है इस बरतन का आंत्रिक प्रिष्टिय छेत्रफाल यानि इनर तर्फे सेरिय आपको फाइंड करना है चलिए मैं आपको फिगर दिखाता हूं देखो बाबु यहां पे चीज आपको समझना है एक जो आर्दोगोला है न वो क्या है एक तो कि लेंडर उसके ऊपर बना हुआ एक बेलन बना हुआ है जैसे मैं आपको बना की दिखाओ इधर साइड में पहले एक अर्दोगोला बना लीजिए इदर नीचे दिख रहा है न अर्दोगोला बनाने आपको आता है बहिए आई से कुछ बनेगा देखो यह अर्दोगो है कुछ ऐसे है इसमें ज्यादा समय नहीं कि मैं आपको सब दिखाऊं कैसे कैसे बना रहा हूं तो टाइम लास हो जाएगा समय बहुत कम है इसका जो टोटल है ये बाबु आपका 14 है और ये टोटल आपका 13 है ओके इसे आपको ध्यान रखना है और ये सेबन दिया याद रख और जाएगा कि नहीं बैलन्च नहीं हो जाएगा टिमपल्स नहीं इसमें कोई किसी को डैना इसको इदर को सबी लिए यह जो भी है आपका समझ गया ना आप कहने का मतलब यह कितना अच्छे यह साथ है यह 14 यह तेरा यह यहां से अगर हम बात करें तो यह भी तो साथ होगा यह इसकी तृज्ज्या भी क्या होगी साथ होगी लगा दिए फार्मूला लिखे शर्फेस एरिया आप दा करने वाला काम अकरी यह लिखे पर्टफर सर्फेस एरिया आ ऑल लिखिये बातन क प्रीष्टीय यह चेटरफल लिखेंगे रहें बातन का प्रीष्टीय चेटरफल को यह तो क्या लिखोंगे बाभू जो अब आप पढ़ते आयो वहीं लगाओगे फार्मूला नहीं वो नहीं लगाओगे पहले सिंपल सा बात है आप सिलेंडर का C A लगाओगे कर्फ सर्फेस दिया लगाओगे पहले इस फेर वाला को भी सकतों सिलेंडर का अगर लगा दोगे आप तू पाई र एच ठीक है देखो जो अर्द गोला है उसका च्छेटर फल जोड होगे इसके सिलेंडर वाले में तो टोटल इनर का आजाएगा अंदर का ना? अर्ध गोला का आपको पड़ता है कि टू-पाई-आर स्क्वायर है यह होता है ना? अर्दगोले का क्या ? इसमें यच लेकिन कहां होता भई h तो होता नहीं है अर्दगोले का छेतरफल में h कहां होता है ? नहीं होता न तो यह बस वो तो आयतन में होता है अब इस में आप एक काम कर सकते हो इसमें बाबू आप 2PyR Communist ले लो आर कमान साथ है हल कर लीजिए को स्क्रीन से दफा कर दीजिए यह यहां से भाग जाएगा थोड़ा साइड में कहीं भई हट जाए रहे हट जा यार हट जा हट जा काये को टंडा करके रखा इदम से चल देखो सिको 7 से 7 कर जाएगा यह मल्टीपल करोगे 44 यह जुड़ेगा 13 हो जाएगा तेरा चोका बावन हाफील आया पांच आप तेरा चोका बावन पांच सत्तावन यह आ जाएगा आपका आंसर आगया फाइनल किसी को कोई डाउट है तो बताओ नहीं न यह कुशन आपका कंपलेट हुआ इसके बात देखेंगे अगला कुशन नंबर फाइब अगली ख्लास में थेंक यू वीडियो जादा से जादा से ठाइब करिया और बताइए कि कितना दिर पंड़ना चाहते हो एक गंटा अधा गंटा दो गंटा कितना दिर चाहते हो कमेंट करो निछे हलो बच्चों कैसे हो आप सब उमीद है कि आप सब बहुत अच्छे हैं और क्लास आपकी बैतरीन चल रही है साम के साथ बच्चों के आपका क्लास शुरू हो चुका हाई स्कूल का तो बच्चों ध्यान से देखना बाबू आपका exercise 13.1 चला कोश्चन नमबर फोर कोश्चन कह सब्सक्राइब करना है बहुत ही अच्छा है यह देखिए ऐसे समझ लो गहां कि घनाकार बलाक है तो घनाकार का बलाक का मतलब मानलो ऐसे बना है यह घनाकार दिख रहे हैं आपको कि अध्याटाइजमेंट मुफ्त में हो जा रहा साथ में है कि उसके ऊपर एक अर्ध गोला रखा है देखो अर्ध गोला एनी है मिस फेर ना बई ऐसे कुछ दिखेगा ना अर्ध गोला कटोरा जैसे नहीं इसको इसके ऊपर एफर रख दिया ऐसे कुछ बन रहा है समझ रहा हो कि नहीं बाई एक गेंद ले लो गेंद को अगर काटोगे तो कटोरी जैसे बनेगी ना अर्ध गोला का मतलब ही होता है ना गोला का मतलब फुटवाल हो गया एक बाल हो गया अगर एक कटोरा इसके जैसे आ और इसके ऊपर रख दें तो गोला बन नहीं ज़्यादा अगर इस डिब्बे के उपर रखा गया है तो कितना भी बढ़ेगा तीसी बराबर आएगा ना इसे नहीं बढ़े लटक जाएगा तो इसका जो अधिकतम ब्यास हो सकता है वो इस घंगे बुजाओं के बराबर हो सकता है उफे ज़्यादा होगा नहीं तो घंगी सहने संटीमीटर दी है कोष्चन में कह रहा है तो पहलétais तो निकल गया कि इसका जो अधिकतम भ्यास होगा अधिकत只 स्थे हो सकता है है अगली कहानी जो पूरा-पूरा बंद रहा है अब इसका हमें क्या करना च्छेतर पल निकालना फायंड करना एक पैसे निकालेंड गया पहले तो मैं नीचे वाले को और फाइड करेंगे ठीक है और उपर ओपर से इसको धांका गया है तो जो ऊपर वाला इसका भाग है देखो इसमें छे फेस होता ना घंड में एक इधर एक इसके जश्ट आपोजी इधर दो एक नीच्चे तीन एक उपर चार एक इधर पांच एक इधर छे लेकिन इसमें पांच एफेस का हमें एरिया निकालेंगे याद रखना क्योंकि छट यह सर रख रहे हैं तो अगर हम इससे पेंसिल से इसके किनारे किनारी खीचे ऐसे तो एक गोली लाइन बनेगी नहीं बोलो बने की ना एक ब्रित्ताकार का होगा तो बलो बढ़ा गिर ना जाएक मिनट उपके रहो तो दिखाने लिए फो टेणा कर रहा हूं अगर हम इसके चीचिंगे तो क्या करेंगे टोटल जो गंड का च्छेत्रफल हो स्माझ में आया ना पूरा घंड का चित्रफल का सुत्र लगा। उसमें से ब्रित का च्छेत्रफल यानि एरिया आफ सरकल सब्ट्रेक कर दोगे फिर से हेमिस्फेर का एरिया प्लस कर दोगे यही करना है समझना इतना ही था बाकी इसको अगर बनाएंगे हम बोर्ड में तो समझ में नहीं आएगा क्योंकि यह आपका 3D फिगर है तो 3D फिग बाते समझ गये अब लिख लो फिर बाकी फिगर आप लोग बना लेना मैं बना देता हूं काम चलाओं देखो देखे फिगर बन गया ना जो मैं अभी आपको कटोरा भगोना दिखा रहा था ना यह बिल्कुल ऐसे यह वो डिब्बा है जो मैं लिया था इसके उपर जो मैं कटोरा गिराया था यह क्या है अर्द गोला है समझ रहे हो ना लिख लिजिए आगे लिखे प्रिष्ट यह फ प्रोष का च्छेत्रफल बराबर जो जो बोला हूं लिख लिए फट से टाइम नहीं जादा इंगलीस वाले लिख लेंगे लो से से आफ शालिड ओके तो पूरे-पूरे जो कि यूब बनाे आपका क्यूब का एरिया लगा होगे और फिर माइनस तर कल का ईरिया यानि पाई यार इसक्वाइर इसमें से सब्ट्रेक करोगे और फिर प्लस तू पाई यार इसक्वाइर यानि आर्थ गोले का जो छेत्रफल है है में इस पेर का जोड़ दोगे हो गया चलो भाई इसका जो एरिया है भुजाए साथ साथ सेंटिमेटर कही थी क्यों बाबु कहा था ना भाईया अत गहा था ना तो ये सब साथ साथ सेंटिमेटर जो है नहीं जो ॢो कितना है ऌुर्फ की रेडियास बखा गया उपर कटोरह ऊपरिरी जलो यह तो 30 यह जो इसकी को भाळिस तो थाड़े 3 है मारक दीजिए आए इधर थोड़ा पीछे कर लेते हैं इसको 6 A की जगा पे 7 यानी स्कॉयर माइनस पाई कमान 22 बटा 4 इंटु इस आर कमान थाड़े 3 लेकिन एक चीज और आफान कर लो भी रुको वो क्या है आप लोगों को मैं बेसिक मैथ पढ़ाया हूं कि तो यह जाये को सब्साहर है अब मान रखेंगे इसको भी इक च jan लेंगे चलो ऑगएगा एकमान साथ का स्कॉायर प्लस पाई कमान बाइस बटा साथ इंटू आर कमान थरी पॉइंट फाइफ इसकॉायर है इसलिए दो बार करोगे ठीक है अब आपका ये छे गुड़ा सेबन कवर कितना हो जाएगा फोटीनाइन गोलो हो जाएगा ना तो फोटीनाइन लिख लिया अब क्या करोगे इनको कट दोगे 735 जीरो पॉइंट फाइब ये प्लस आपका 22 इंटू फाइब का इसमें मल्टीपल करोगे 1.75 आएगा इतना आपको गुड़ा घटाना आता है आता है ना इनका गुड़ा कर लो छे नमाई चववा नहां फिल आया पांच और छे चवव तो यह आपकर लो इनका मल्टीपल 38.5 आएगा इनको जोड़ लो बबू आप जोड़ लो 332 अब दसमलो पांच और 20 मीटर का स्कॉयर आएगा जो गोला दिया था उसकी एरिया या फिर इसमें क्या दिया था देखो सेंटिमीटर में था मीटर में था किसमें था देखो एक वह सिंपल सा है सेंटिमीटर स्कॉयर आएगा यह होगा आंसर फाइनल आपका कुश्चन नमबर फोर खतम हुआ लिख लीजिए स्क्रीन साथ ले लीजिए और बहुत मेनिट कर रहा हूं सेशन को लाइक जरूर करिए मैं बच्चों का नाम बोल देता हूं जो अभी अभी हुए है सिवांगी जुड़ी हुए है पूजा ठाकुर अर्विंद लॉकुस कुमार निसांत कुमार और स्थरवन तो बच्चों आप भी डिले जुड़ी है हमारे साथ देखते रहिए मैं सबका कमेंट देख रहा हूं कुछ भी डाउट है कमेंट करो बताया जाएगा था हालो स्टुडेंट्स वेलकम टू पीवियार स्टडी बच्चों जैसा कि आपको पता है कि साम को साथ बज़े आप हाई स्कूल की मैंस पढ़ते हो कच्छा दसकी एक्सरसाइज 13.1 चल रहा है इसमें टोटल नौ कोश्चन है और छठा कोश्चन में बताने जा रहा हूं इम हुए को द्वा का एक कैप्सूल एक बैलनका आपकार का है कैप्सूल जानते हो सब्Das किसी मेर्ट्चल इस्टोर पर चले जाना और कषिक्एना चाचा मुझे कैप्सूल दिखा दो तो मजई रहा हूं देख ले व पकमेट करके बता ना पकेप्सूल क्या कार देंकुल जिस यह दूनेर तरफ क्या है सद्धकोला लगा है है और इसकी जो यह रेडियस है वो फाइप हैं आपको देखो फीकर में दिख रहा है दिख रहा है इसका प्रिष्ट्रीए छेत्रफल मतलब सी एस आपको आपको फाइंड करना है अब सर्फए सेरी आपको फाइंड करनी है देखो पहले तो मतलब समझ़ लो तूम टोटल बात में कुछ भी कर सकते हो यह कैपसूल है यह तीन भाग में वटा है कैसे देखो मैं तुम्हें बना के दिखा देता हूं जराण नजर पे देखो प्यार फ पहले इतना देखो तुम कियो इतना ये क्या एक बेलन के आकर का इतना कर नहीं कि अ यह इतना प्थितना पाले प्रलाइज हो इस ए ये ए आपके देशादय का सिलिंडर का कि यह चीज है यह अगर इसको इसको अट लें तो इधर एक अर्धगॉल लागा है इधर भी अर्धगॉला लगा है vragen कहां करें कि कि रिफने करें से पर बीछ पूरा प्रिष्टिय iso कब ना अगर समझे दो बहुत आसान चलो लीखो लिखू रिखो का परिश्टञ छेत्रफल बराबर कि क्व शर्फेस एरिया आफ कैब्सूल कण यहीं तो मैं लिख्वा रहा था लिख लो फट से जल दी से टाइम बेस्ट ना हो जो बच्चे कमेंट करने परिशान बिल्कुल ना रहे मिटा कलास खतम हो जाएगी तब मैं कमेंट देखूंगा लाश्ट में ठीक है चलो यह हो गया कमपलिट जो लिखना था लिखने माली बात रोक के लिखना चाहिए बेलनाकार भाग का प्रिष्टिय छेत्रफल मतलब सी एस आप सिलेंडर आप सबको बहुत अच्छे से पता है मैं समझाया हूं कि टू पाई आरेच होता है ठीक है बहुत अच्छे से बताया हू प्लस दोनो किलारों पर लगे अर्द गॉलों का च्छेत्रफल यानि ट्यु यहमीस फैयर का स्टाइस की होगो सिंपल सब्सक्रवल की पर आर ना अर्द ओले का च्छेत्रफल इस कर हो ना स्टि इसिए मिखेयर इस लिए तो बार लगेगा इसमें कामन ले लो चाच cah लोग लग लेखा क since n अब देखो में पॉइंट का है देखो देखो धू को मिदेखो यह total 5 मिंध और समझ रहो ना और इसकी रेडियस क्या हो जाएकि पिर बीच से इंको को ऐसे करोगे तो 2.5 ना यहां समझाने के लिए लिख रहा हूं 2.5 होगा ना यह रेडियस जो मैंने खीचा यह इतना यह धाई होगा और एक चीज और समझो यह भाईया टोटल 14 है बाबू कितना है टोटल 14 mm है तो चरह एक मिनट यह बता मुझे यह भी आपका 2.5 है यह इत है यह यह लाइन कहा है 2.5 इसको यहां दिखा दे रहा हूं यह समझे रहो यह 1 जीज प्रेज यह लइन कीतना है ऀप नंदो इस मिनट यह फियकर निकालता हो एक मिनिट यह थे कर देख पादाफा वालो फिलेंदर है माले है अ चैचा इसका लिएस कर से निकालते हो इसका ब्यास जितना होता है यह जितना होता है ब्यास होता है नहां गये सिलेंडर का तो तो यह मुदे interrupt यह 22 बटा साथ गुड़ा आर कमान कितना तू पाइंट फाइव यह सिलेंडर का रेडियस आयाद रखना हूं यह यह किसका है यह मतलब समझ रहे हो हाइट किसका सिलेंडर का ना है किलेंडर की कितनी है मतलब इसकी उचाई कितनी है अगर इसको ऐसे खड़ा कर लो बाई सी बात है तोटल पाइब चवदा है टोटल 14 है लेकिन इसमें दो हैमी स्पेर निकल रहें किनारों पर किनारों पर दो अर्धगोले निकल जा रहे हैं जिनकी लेंथ 2.5 mm है तो अगर इतना निकालोगे सिर्फ और सिर्फ इतना निकालोगे तो 9 mm बचेगा बोलो समझ भाएगी नहीं धाई इधर निकल गया तो बीच में 9 बचा है ना तो यह चकमान कितना हो जाएगा बब वह 9 और प्लस यह आर आर मतलब किसका आर मतलब किसका आर बई हैमी स्पेर का अर्थ गोलों का तो ढाहित उसका भी यह ना किनारे पर लगे जो अर्थ गोले उनका भी तो ढाहित है रेडियस बस हल कर लो बहुत आफान है सवाल में कुछ भी नहीं कि अ गदम हल हुआ है क्यूं है और अब बहुत सिंस्पल है देख बहुत मज़ेधार है इं लड़्ड 4.5 यह नव पांच चौदा हो जायागा ना अरे ढ़ाई ढ़ाई 5 और नव चौदा 14 आसान है ना साथ से काड़ दो साथ दुना 14 दो का ढ़ाई में गुड़ा करोगे पांच हो जायागा कितना हो जायागा पांच ना तो यहां पर लाके हल कर लो भई साहब तो 222 44 यह 44 इंट का प्रिष्टी एचे तरफाल यानि कर्व सर्फेस एरिया आफ काईपसूल इक्वल 220 एमेम स्क्वार को अग्ला कोश्चन देखेंगे बचों आप आज के लिए इतना ही क्लास आप बहुत बढ़ी देखते नहीं हो अगला कुश्चन अगली क्लास में बहुत बहुत थैंक्यू अपने कोई विचार होंगे कमेंट करके बताएगा और मुझे यह कमेंट जरूर करके बताना कि आप कितने घंटे पढ़ना चाहते हो काम को साथ बजे से कच्छा दसके अन्सीयाइटी मैथमेटिक्स होती है उसी करम में हम लोग एक बार फिर से उपर स्थित हैं आपकी कलास लेकर चलिए ध्यान से देखिएगा चैप्टर 13 चल रहा था पृरिष्टिय छेत्रफल सर्फेस एरिया वाला चैप्टर चल रहा थ दिखिएगा कोई तंबु का तंबु एक बेलन के आकार का है अब तंबु क्या होता तंबु को इंगलिस में टेंट बोलते हैं यह ऐसे हैं देख लो फिकर में दिख रहा है ना बस इसमें यह समझे लो कि जो आगे गेट खुला है लग राए इसमें घुशने के लिए जग जाएगा तो उपर आप देखो यह कौन की तरह है संकु आकार है नीचे सिलंडर के आकार का है आपको इसमें थोड़ा कम समझ में आ रहा है लेकिन यह सिलंडर आकार का है ठीक है तो अब समझ यह आगे क्या कहता है कुश्चन दिखाईए कौन सा नंबर था सत्वन संकु तंबु जो है वह बेलन के आकार का है जिस पर एक संकु अधैर उपित है यदि बेलना कार भाग की उचाई करमसा 2.1 मीटर और 4 मीटर है बेलना भाग कार भाग की जो उचाई है वह करमसा दो प्रकार की है अभी यह कुछ आई है उपातिरशी उचाई वह 2.8 मीटर है तो इस तंबु यानि कानवास को बनाने में कितना कपड़ा लगेगा और इसका कुल एरिया क्या होगा यह हमें निकालना है इसके साथ साथ इसका कुल लागत निकालना है अगर 500 रुपय प्रती मेटर स्कौर की तर से कपड़ा का जो चार्ज है वो लगे तो कितना खर्चा आएगा इस तंबु में आई इसका फिगर बना के आपको दिखाते हैं बच्चों सबसे पहले हमें एक तंबु बनाते हैं जैसे यह कहा है देखिए बहुत ही सिंपल है आप ऐसे समझ लीजिए इसको थोड़ा सा हुआ हुआ है यह आपका टोटल फिगर कुछ ऐसे ही बन रहा है ठीक है इसमें तिरिया कुछ आई क्या दिया है बाबु टू पॉइंट मीटर दी गई है यह क्या दी गई है टू पॉइंट मीटर कोश्चन एक बार फिर से स्क्रीन पर देख लीजिए आपको क्लियर हो जा आई है वह ऐसा कुछ दिया है इनोंने यानि अगर हम बात करें बेलनाकार भाग की उचाई और चोड़ाई तो उचाई कितना दिया इए 2.1 मीटर और इसकी ये दिया है चोड़ाई ये दिया है वबुआ ये पूरा-पूरा ये पूरा-पूरा 4 मीटर है ठीक है इसकी चोड़ाई 4 है तो ये आधा अगर हम बात करें ध्यान देना सिर्फ इतना तो भाई 2 होगा कि नहीं बोलो ये इसका रेडियस तू होगा ना चुकि पूरा जब 4 है तो आधा क्या होगा दो होगा और इसमें क्या दिया है अभी के लिए तो फिलाल और कुछ नहीं दिया है आई ये अब इसका सलूशन करते है देखिए मगर प्यार से कुजिशन को हमें निकालना है कि इसमें टोटल कितना कपड़ा लगेगा नीचे एक चीज और दिया है नोट आधार के कहनवास में जो है वो तंबू को ट्रहका नहीं गया है नीचे जमीन पर कपड़ा नहीं बिचाया गया है सिंपल सी बात है कहीं भी 1020 लगा आप देखे हो तो बेटा बाबू देखो कपड़ा नहीं लगता नीचे जमीन पर नहीं बिचता है चारों तरब से लगेगा उपर लगेगा नीचे थोड़ी कोई कपड़ा परदा भी शायेगा है ना तो चलिए इसके सलूशन पर आगे बढ़ते हैं इसमें हम संपूर्ड छेत्रफल निकालेंगे पर का से टी ऐसे लिखिए कह नमास संपूर्ड कहनमास का चेत्रफल बराबर या फिर कहनमास का संपूर्ड छेत्रफल बराबर इंग्लिस वाले लिख लेंगे TसE क्या होता है बहुत पड़े हो ना देखो बाई सिंपल बात है यह जो कुछ बनाया है इसमें दो परकार की आकरती एक बेलनाकार एक संकुवाकार है तो बेलनाकार भाग का इस लिए लिए लिख लिए आगे लिखिये आप लोग हऊए बेलनाकार भाक का चेत्रफ़ल प्लस संकुवाकार भाक क चेत्रफ़ल यहां पर लिख कहई नमास तंपूर कय अहों ब्लस संकुवाकार भाक का चेत्रफ़ल तो बाबु जो बेलना कार आपका Negro यो होता है और प्लस टू पाइयाच कहा है होता ये भी मैं आपको बताया हूं नीचे उपर दो ब्रिथा कार है बीच में एक आयत क्या कार रगा है तब बताया हूं ना चलो ठीक है उपर जो संकुवा कार है उसका भी मैंने आपको इंट्रोडक्शन में बताया था पाई यार यल होगा पाई यार यल बराबर तेच्छी उचाई तिरियक उचाई यही करना था टोटल एरिया आजाएगा आपका इसमें देखो भाईया पाई यार कामन ले लो तो टू एच बचेगा और प्लस यल बचेगा क्यों सही है ना पाई कमान 22 बटा साथ आर कमान क्या होगा चचा दो दिया ना बाबू आर कमान बेलन है याद रखना यह बेलन है यह संकु का भाग है तो जो आर है वो बेलन वाले पार्ट का है ब्रेकट में जा टू इंटू प्लस यल तिर्ची मुझाई 2.8 है नो प्राबलम हल कर लीजिए इनको करोगे तो 4.2 हो जाएगा 4.2 में बिटा जब तुम 2.8 जोड़ोगे ते 7 हो जाएगा देखो आज दो दस हांसी लेग चार दूशे एक साथ साथ आएगा फाइनल में हम साथ कह सकते हैं इसको कर दोग यह आ गया संपूर्ण कहनवास का एरिया मिटर स्कॉयर क्यों आया एक बर देखो जो भी दिया है वो सब मीटर में दिया है सब मीटर में दिया है अगर सेंटीमेटर में दिया होता तो सेंटीमेटर का स्कॉयर आता क्योंकि यह है कि एरिया है इसलिए हमेसा सेंटीमेटर स् केवल मीटर या केवल सेंटीमीटर में आता इसको यह नहीं लगता है थैलिए आप दूसरा क्या पूछा था इसमें क्या पुछा था आ 2007 की 500 और नौअ कि अवार्ट की दर से इसमें परियुक्त जो है कह नमास का लागत क्या होगा काफ कहीं लागत लिखी है का खर्चा है 500 रूपए लिखिए फुल लागत ऐसे लिखे नीचे लिखिए चूकि वन मीटर स्कॉयर की लागत बराबर 500 रूपए यानि चूकि वन मीटर स्कॉयर की जो कौस्ट 500 है सो यानि इस लिए 44 मेटर स्कॉयर की लागत यानि काश्ट इक्वल 44 इन्टू 500 इक्वल 22,000 रूपए गुड़ा करना जानतो है इसमें कोई दिक्कत नहीं ना किसी को चार का गुड़ा 44 का गुड़ा पांच में करोगे तो कर लो 220 आएगा दो जीरो बगल में उतर जाएगा इस तरह से आपका यह कोश्टन हो गया किसी को कुछ भी कहना तो बोलो फटा-फट नहीं ना लिख लीजिए स्क्रीन साट ले लीजिए जल्दी से कोश्टन नमबर अगला बचों आज कलास चोटी सी रहेगी आप लोग कमेंट करके बताईए का कितना देर की कलास आप पढ़ना चाहते हैं फिलहाल मिलेंगे हम अगली कलास में बहुत बहुत थैंक्यू इसमें कुल जितने भी कोश्टन हैं सारे करवा देंगे आप घर सब्सक्राइब जरूर करें जिससे कि आप पढ़ पाए रोज और भी फ्री कि चात्रों कुश्टन नमबर नाइन देखिए कि क्या कहता है कि सब्सक्राइब 13.2 का लाश्ट कुश्टन है कि ठोस बेलन के पर एक अर्धगोला खोद कर निकालते हुए एक बस्तू बनाई देखो कुछ ऐसे जैसे क्या एक लकड़ी का एक बेलन था उसमें जैसे कहते हैं आप कोई ठोस चीज बनाओ मालो चावल बनायों किसी कूकर में या आपने कोई स्वीट वगएरा बनाया मिठाई वगएरा उसमें कर्चुल डालके चम्मच से निकाल लेते ना लोग गढ़ दिख्धा बन जाता ना अंदर में तो वैसे क्या किया गया से कोद करके लिया लिया गया जैसे काट लिया गया तर्भूज में इसका कट कोर राज लेत तरभूज में अई गध्टा बंतलम चांचांबे प्धीं को नाउप से ना नीचे भी उपर से थीसे fare वाद क्यीश Link में दिखाई गई जो मैंने भी दिखाया तो यह दि बेलन की उचाई 10 cm है और अधर की त्रिज्य 3.5 है तो इस बस्तू का संपूर्ट प्रिष्टिय चेटबल क्या होगा टोटल सर्फेस एरी आपको फाइंड करना है आई यह पहले मैं आपको फिगर बना के दिखाता हूं फ ऐसे ही तो कुछ कहा है ना आपको दिया है ना बस लिखिए वस्तू का संपूर्ण प्रिष्टिय चेटरफल बराबर लिख लिए वस्तू का संपूर्ण प्रिष्टिय चेटरफल बराबर यह इंग्लिस में लिख लेंगे टोटल सर्फेस एरिया इकॉल क्या करेंगे पता ह जो आकरती है इसका एरिया निकालेंगे प्लस दो हेमिस्फेर एक निच्चे एक उपर बंद रहा है इनका भी निकालेंगे दोनों को जोडेंगे तब फाइनल आएगा ठीक है चाहिए तो लिख लो यहां लिखो कि इंग्लिस में लिख दें तो पर्याप्त हो जाएगा आप लोग हिंदी में लिख ले लेना ठीक है ती आसे को टोल सर्फेस एरिया इक कोल हिंदी में लिख लेंगे कुल प्रिष्टी ये चेत्रफल भ्लस बेलनाकारभाक का डूपाईयार्स होगा वह ओगा की नहीं हिन्ट किंग्वंदगे में हैं टूपाईयार्सकायर तो यह दो आहते हैं आपके सामने आ गया यह लोग आर कमान कितना है तीन दसम्लों पांच है न है रखने के पहले इसमें काम कर लो यार थोड़ा सा असान हो जाएगा इसमें कुछ काम नोमन ले लो मजा आ जाएगा चलो तो तो पाई आर कमान ले लेंगे तो यह प्लस आर प्लस आर बचेगा ओके भाईया चलो बाबू आजाओ टु इंटु पाई कमान 22 बटाफाथ इंटु आर कमान 3.5 इंटु यह दस है प्लस यह 3.5 और यह 3.5 को दिकत नहीं न चलो यह आपका हो जाएगा दो गुड़े 22 यह आप कार्ड़ दो तो 0.5 आएगा और यह हो जाएगा आपका 17 आप काओगे 17 कैसे हो गया साड़े तीन साड़े तीन हो गया साथ और यह 10 यह 17 हो गया एक चीज़ और समझो आपका चाचा ही कहां चलागा यह आप सोचोगे ना देखो इसमें कुछ गरबर भी हो रहा है का देखो मैं डेटियल में आपको बताई देता हूं यह 25 यह एक हो गया है यहां से यह भी हट जाएगा फाइनल में दो भी हट जाएगा लेकिन आप कंफियूज में ना रहो चलो यह भी ले लो जिरो पॉइंट पांच गुड़ा सत्रह देखो पांच दसम्लों में जिरो पॉइंट फाइब करोगे वन पॉइंट जिरो आजएगा एक का किसी भी गिंति में गुड़ा करो कोई फरक नहीं पढ़ता है यह सत्रह था तो यह आपका वण हो जाएगा इंट्ट टवंटी ट तीन साथ आगया तीन सो चोहतर लेकिन सेंटिमेटर स्क्राइल लगाना नहीं भूलना वरना सब चोपट हो जाएगा इस तरह से आपका यह कुश्चन कमपलीट होता है और आपका यह खतम हो गया 13.1 कुछ भी डाउट है किसी को तो बताओ नहीं ना 13.2 आप पढ़ेंगे अगली कलास में कमेंट करके बताएगा आपको समझ में आगा कि नहीं नहीं आया तो बताना बता दिये जाएगा फित से तैंक्यू जरूर करना वीडियो को कल आपको 13.2 मिलेगा